नमस्ते एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं morphology analysis के बारे में। अब सबसे पहले हम आते हैं कि मॉर्फोलॉजी का मतलब क्या होता है। मॉर्फोलॉजी का मतलब होता है कि एक वर्ड कैसे बनता है, उस चीज़ के अभ्यास को मॉर्फोलॉजी कहा जाता है। तो अभी ये जो डेफिनेशन मैंने आपको बोली, इस डेफिनेशन के थोड़े गहराई में हम जाने वाले हैं। मेरे पास आपके लिए तीन पॉइंट्स है। सबसे पहला पॉइंट ये कहता है कि कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो अपने आप में ही सेल्फ सफिशिएंट होता है, अपने आप में ही एक मीनिंग बनाता है। For example camera, for example board, for example pen. अब ये ऐसे वर्ड है जो अपने आप में ही एक मीनिंग बना रहा है, ठीक है, इनको कोई और वर्ड्स की ज़रूरत नहीं है। अब दूसरा पॉइंट ये कहता है कि कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जो अगर सपोज उनको आपने डिवाइड किया कुछ वर्ड्स में, तो वो जो जिन वर्ड्स में आपने डिवाइड किया है उन वर्ड्स के अपने खुद के एक मीनिंग होता है। फॉर एग्जाम्पल शोकेस, शोकेस को अगर आपने डिवाइड किया तो आपको मिलेगा शो और केस, राइट। तो अभी शो का अपना खुद का एक मतलब है और केस का अपना खुद का एक मतलब है। दूसरा एग्जाम्पल है कॉकटेल। कॉकटेल को अगर आपने डिवाइड किया तो आपको मिलेगा कॉक और टेल। तो अभी कॉक का अपना खुद का एक मतलब है और टेल का अपना खुद का एक मतलब है। कॉक का मतलब होता है मुर्गा, टेल का मतलब होता है पूंछ, बिल्ली की पूंछ, कुत्ते की पूंछ। ओके, सो अभी सेकंड पॉइंट ये कहता है, थर्ड पॉइंट ये कहता है कि कुछ कुछ वर्ड्स ऐसे भी होते हैं जिनका अपना खुद का कोई मतलब नहीं होता, बट अगर सपोज उन वर्ड्स को किसी वर्ड के साथ कंबाइन कर लिया तो वो मतलब हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल I N G, अभी सपोज I N G जो है उसका खुद का कोई मतलब नहीं है, बट अगर सपोज I N G को आपने किल के साथ कंबाइन कर दिया तो वो हो जाएगा किलिंग, जिसका एक मतलब निकलता है, ठीक है। तो अभी ये तीन पॉइंट से आपने क्या सीखा? तीन पॉइंट से आपने ये सीखा कि कुछ अलग-अलग प्रकार के वर्ड्स होते हैं। अगर सपोज इन वर्ड्स को हम सही से कंबाइन करते हैं या इन वर्ड्स के ऊपर हम सही से ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं तो जाके एक मीनिंगफुल वर्ड बनता है। तो अभी हम हमारे मॉर्फोलॉजी के डेफिनेशन के ऊपर आता है। मॉर्फोलॉजी का डेफिनेशन क्या था कि एक वर्ड कैसे बनता है उसका अभ्यास करने को मॉर्फोलॉजी कहा जाता है। तो वर्ड कैसे बनता है मैंने अभी आपको बोला। और morphology analysis क्या होता है? एनालिसिस का मतलब क्या होता है? एक चीज़ को डिटेल में पढ़ना, एक चीज़ के गहराई में जाना। तो मॉर्फोलॉजी को डिटेल में पढ़ना या मॉर्फोलॉजी के डिटेल में जाना, उसको morphology analysis कहा जाता है। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। Notes are very important. Notes में मैंने हर एक क्वेश्चन और उनके आंसर्स जो यूनिवर्सिटी पेपर में 110% आने के चांसेस है वो सारे के सारे कवर किए हैं, and this is according to the latest syllabus, ठीक है। Details are in the description. Okay, so thank you for watching this video and have a nice day. Bye bye.